आप सबको सबसे पहले आप इतनी संख्या में हमारे साथ बापू आश्रम आए हैं बापू धाम आए हैं इसके लिए आप लो धन्यवाद देते हैं आप सब जानते हैं कि आज गांधी जी का बलिडान दिवस है और आज ही के दिन भोट से में गांधी जी की हत्या कर दी और आप ये जान लिजिए कि गांधी जी के हत्या के प्रियास छे बार किये गए थे छे बार ऐसा नहीं है कि विभाजन के चलते गांधी जी की हत्या की गई गांधी जी की गई जा आज हम जिस तरह की परिस्थिती में खरे हैं जिस तरह से समाज के बीच नफरत फैलाया जा रहा है जिस तरीके से दिन रात हिंदू मुसल्मान करके लोगों के बीच में दूरियां बढ़ाई जा रही है जिस तरीके से अपने ही देश में अपने देश के नागरिकों को दोयम दर्जे का बताया जा रहा है ऐसी परिस्थिती में हम गांधी आश्रम आए हैं विधरवा आए हैं गांधी जी का संदेशा लेने के लिए वही संदेशा जिसमें गांधी कहते हैं कि किसी भी इंसान के साथ किसी परकार का कोई भेदभाव नहीं होगा लेकिन ये कितनी अजीब बात है कि आज हम लोगों को गांधी जी के मूर्ती के उपर माल्यारपन करके माता कस्तुर्वा के उपर माल्यारपन करके बेतिया जाना था और बेतिया में कारिकरम करने के बाद मोतिहारी जाना था लेकिन पुलिस का ये कहना है पर्शाशन का ये कहना है कि आपका पर्मीशन किंसिल कर दिया गया है कल रात में को मुर्दाबाद कहने से कुछ नहीं होगा क्योंकि क्योंकि पर्शाशन पर्शाशन को सुनना पड़ता है पर्शाशन को माईद काने कर दो हो सकता है कि इसकिल में ये कहें कि आपको सांस रहने का भी पर्मीशन के इसलिए पर्शाशन को से आग रहा है हिरासत में लिया गया है हम लोग कानून को मनने वाले लोग है कितना संख्या में पुलीस है उसके ज़्यादा हम लोग है हम से हमारा नागरिक होने का कागज मांग रहे है और ये हमको डिगेन करने का कागज नहीं दिए हम लोग लरेंगे और इस बात के लिए लरेंगे कि हमको गांदी, अच्छाट, और भड़क के लिए बनाना है